Hello everyone, welcome to my YouTube channel SS Creation. So आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे English NCERT class-5th के इंग्लिश के बुक का Unit -4 का Lesson क्राइंग। सो आइए इस Lesson को हम स्टार्ट करते हैं। क्राइंग, रीड एंड एंजॉय, पढ़िए और आनंद लीजिए। Okay, crying only a little bite is no use. Okay, crying मतलब होता है रोना। A little bite is no use, you must cry until your pillow is soaked, then you can jump in the shower and splash, splash, splash. Then you can throw open your window and ha ha ha, and if people say, hey, what's going on up there, ha ha, sing back, happiness was hiding in the last tear, I wept it, ha ha. Okay, so आइए अब इसके एक्सप्लेनेशन को समझते हैं। Crying only a little bite is no use, थोड़ा सा रोने से कोई लाभ नहीं है, ठीक है। You must cry until your pillow is soaked, ठीक है, आपको इतना रोना चाहिए कि आपका तकिया, पिलो भीग जाए। Then you can jump in the shower and splash, splash, splash. Splash means होता है छप छपाना, ओके। तो फिर आप फुवारे में उछल क-, उछल सकते हो, पानी छप छप करते हो, ठीक है। Then you can throw open your window and ha ha ha, ठीक है। उसके बाद देन मीन्स होता है उस फिर आप अपनी खिड़कियों को खटक से खोल सकते हो और हा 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 कर हंस, हंसते हो। What going on up there, ha ha, sing back, happiness was hiding in the last tear. और यदि लोग पूछें, हे क्या हो रहा है, आप हंसकर, ठीक है, गाओ, हा हा, खुशी मेरे अंतिम आंसू के पीछे छुपी थी। आई विप्ड इट, हा हा, जो मैंने रोया, हा हा, ठीक है। एक और बार देख लेते हैं। देखो क्या है इस पोएम में कि इसमें पोएट कहते हैं कि थोड़ा सा रोने से कुछ नहीं होगा, ठीक है, थोड़ा सा लो-, रोने से कोई लाभ नहीं होगा, ठीक। आपको इतना रोना चाहिए, इतना रोना चाहिए, आपको तब तक रोना है जब तक आपकी तकिया, आपकी पिलो भीग ना जाए, ठीक है। फिर आप फुवारों में क्या कर सकते हो, उछल सकते हो, ठीक, पानी छप छप कर सकते हो, ठीक है, आपके आंसुओं से छप छप कर सकते हो, ठीक है। फिर आप अपनी खिड़कियों को खटक से खोल सकते हो और हा हा कर हंस सकते हो। और यदि लोग पूछे है क्या हो हो रहा है, तो आप हंसकर गाओ, हा हा खुशी मेरे आ, अंतिम आंसू के पीछे छुपी थी, जो मैंने रोया, हा हा, ठीक है। तो यहाँ पे पोएट कहना चाहते हैं हमसे कि जब आपको दुख होता है, तकलीफ़ होता है, ठीक है, या जब आप रोना चाहते हो तो आप थोड़ा मोड़ा ना रो, ठीक है, आप इतना रो इतना रो कि आपकी पिलो भीग जाए, ठीक, और और क्या हो जाए, पिलो गीला हो जाए, ठीक है, और इतना आंसू हो कि सावर फुहारे मारे, ठीक है, और आप उस पर छप छप करके क्या कर सको, खेल सको, ठीक है। और फिर आप क्या कर सको कि जाना खिड़की पास, है ना, खिड़की को खटक से खोलना और फिर तेज़ तेज़ खूब हंसना खूब हंसना, ठीक है। और यदि आपसे लोग पूछें, ठीक है, आपसे लोग पूछते हैं तो आप उन उनसे उन्हें गाना गा कर कहना कि जो खुशी है वो मेरे आंसू की अंतिम बूंद में छुपी हुई थी, ठीक है, तो मैंने क्या किया, मैंने रोया, ठीक, और फिर हंसना। देखो यहाँ पे बच्चे ऐसे ही करते हैं, जब कुछ होता है तो थोड़ा सा रोते हैं, फिर उसके बाद हंसने लग जाते हैं, ठीक है। तो देखो शॉक्ड, शॉक्ड मीन्स क्या होता है, पूरी तरह गीला हो हो जाना। सावर, सावर मीन्स होता है फुहारा। विप्ड मतलब होता है रोना, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा इस Lesson का एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हुआ। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, और वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So thank you for watching this video.